Hello everyone, I am Amit Tiwari from Tiwari dot net और ये है Image SEO Series का सेकंड वीडियो। आज के वीडियो में हम इमेज ऑप्टिमाइजेशन, Image Caching और Image CDN के बारे में डिटेल में बातें करेंगे। इन तीनों में डिफरेंस क्या है, फायदा क्या है, किसको यूज करना है और कैसे यूज करना है, सारी बातें आज की वीडियो में हो जाएंगी। ग्रुप मेंबर से रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो को शेयर करें और स्क्रीनशॉट को ग्रुप में शेयर करें। और अगर आप हमारे इस खास व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा नहीं है तो आपको इस वीडियो को जाकर देखना चाहिए, यहाँ पर पूरी प्रोसेस एक्सप्लेन की हुई है। वैसे टेम्परेरी वीडियो होने वाला था बट काफी लोगों ने रिक्वेस्ट की कि इस वीडियो को यहाँ पर बने रहने देना चाहिए, कभी कभार दिल से दिल वाली बातें हो जानी चाहिए। तो ये वीडियो लाइव है, आप जाकर देख सकते हैं। नाउ इधर उधर की बातों में टाइम नहीं लगाते हैं क्योंकि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, इसलिए सीधे काम की बात पर आ जाते हैं। सो यूजुअली हम इन तीनों वर्ड्स को, Image Caching, Image CDN और इमेज ऑप्टिमाइजेशन, इन तीनों टाइप के जो प्लगइन्स होते हैं, इन तीनों वर्ड्स को आपस में मिक्सअप कर देते हैं। और आपकी गलती भी नहीं है, काफी सारे फंक्शन इन तीनों में आपस में बहुत कॉमन होते हैं और ऐसा कोई स्ट्रिक्ट कैटेगराइजेशन नहीं है, इसीलिए कंफ्यूजन हो जाता है। इसीलिए मैं इनके बीच में एक मोटा-मोटा डिफरेंस समझाने की कोशिश करता हूं इससे पहले कि आप इन तीनों के ऊपर काम करना शुरू करें, राइट। कॉन्सेप्ट पहले क्लियर हो जाएगा, फिर इसके बाद प्रोसेस पर आ जाएंगे। इमेज ऑप्टिमाइजेशन प्लगइन आपकी वेबसाइट की इमेजेस को कंप्रेस करते हैं, उनका साइज कम करते हैं, जेपीजी को वेबपी या फिर एवीआईएफ में कन्वर्ट करते हैं ताकि आपकी वेबसाइट की इमेजेस जल्दी लोड हो सके और आपकी वेबसाइट फास्ट हो सके। इस टाइप के प्लगइन का एग्जाम्पल है स्मश। इसी टाइप के बहुत सारे और भी प्लगइन्स आते हैं। तो ये आपकी वेबसाइट की इमेजेस हैं, उनको कंप्रेस करेंगे, उनके साइज को एक्चुअली में कम करेंगे और इसके बाद आपकी वेबसाइट जो है अपने आप फास्ट हो जाती है। सो ये इमेज ऑप्टिमाइजेशन प्लगइन हो। फिर आते हैं Image Caching प्लगइन। ये आपकी वेबसाइट के जो विजिटर्स होते हैं उनकी डिवाइस पर आपकी वेबसाइट की इमेजेस की एक कॉपी सेव कर देते हैं कुछ टाइम के लिए, एक्सपायरी भी टाइम सेट होता है, ताकि जब वो दोबारा विजिट करें तो फिर से इमेजेस को डाउनलोड ना करना पड़े। नाउ जब कोई यूजर आपकी वेबसाइट पर फर्स्ट टाइम आएगा ना, तो उसे कोई फायदा नहीं होगा इस टाइप के प्लगइन का, ना ही आपके सर्वर को कोई फायदा होगा। यूजर को इमेजेस डाउनलोड करनी ही पड़ेंगी और आपके सर्वर को इमेजेस देनी ही पड़ेंगी। हाँ। लेकिन जब वही यूजर दूसरी बार आएगा या वही सेम यूजर किसी दूसरे पेज पर जाएगा आपकी वेबसाइट के, तो फिर Image Caching प्लगइन का फायदा हो जाता है, बिकॉज अब की बार यूजर की डिवाइस से ही सेव की हुई इमेजेस को दिखा देगी वेबसाइट आपकी, और आपके सर्वर को भी सेम इमेज दोबारा फिर से ट्रांसफर नहीं करनी पड़ेगी, दोनों की बचत हो जाएगी। लेट्स से कि अगर यूजर एक पेज से दूसरे पेज पर जाता है तो जो कॉमन इमेजेस होती हैं, लाइक फुटर वाली इमेज होगी, कोई हेडर पे इमेज लगी होगी, आपका लोगो होगा, फेविकॉन होगा, सो इस तरह की जो छोटी छोटी इमेजेस होती हैं वो दोबारा से यूजर को डाउनलोड नहीं करनी पड़ती क्योंकि उसकी डिवाइस पर ऑलरेडी Image Caching प्लगइन ने सेव कर रखी है, दोनों की बचत हो जाती है। इसके अलावा कुछ और भी काम करते हैं प्लगइन, जैसे इमेजेस को लेजी लोड करना, एटीएफ इमेजेस को लेजी लोड करना। अगर ये दोनों कॉन्सेप्ट अभी कंफ्यूज कर रहे हैं, लेजी लोड और एटीएफ इमेजेस को लेजी लोड करने के एक्सेप्शन, तो आप एक दो दिन वेट करिए, अगली वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं। सो Image Caching प्लगइन का एग्जांपल क्या है? WP Rocket, W three Total Cache, Flying Press. Usually जो कैशिंग प्लगइन होते हैं वही Image Caching का ऑप्शन भी साथ में देते हैं। मैं Image Caching वर्ड को अलग से इसलिए बोल रहा हूं ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाए।
इसके बाद लास्ट में नाम आता है Image CDN का। Image CDN यानी कि ऐसे content delivery network, CDN content delivery network जो इमेजेस पर भी खास ध्यान देते हैं। नाउ CDN का मतलब क्या होता है? कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, ऐसे कंप्यूटर्स का नेटवर्क, सर्वर्स का नेटवर्क जो यूजर को आपकी वेबसाइट का कंटेंट उसकी डिवाइस के पास वाले सर्वर से दे देते हैं। होस्टिंग और CDN के बीच का डिफरेंस मैं क्विकली समझा देता हूं। होस्टिंग आपकी वेबसाइट की कोई एक सर्वर होगा, कहीं एक जगह पर होगा, राइट? वहां से आपकी वेबसाइट का डेटा यूजर की डिवाइस तक जाता है। अब यूजर आपकी वेबसाइट की पूरी दुनिया में कहीं भी हो सकते हैं। लेट्स से कि आपकी वेबसाइट का जो सर्वर है वो मुंबई में है, लेकिन कोई यूएस से अगर आपकी वेबसाइट को विजिट करना चाहता है तो यूएस तक आपकी वेबसाइट का डेटा आएगा, इंडिया से जाएगा और उसके बाद वापस रिक्वेस्ट यहां पर आएगी, उसमें बीच में टाइम लगेगा। नाउ CDN क्या करते हैं, उनके सर्वर्स पूरी दुनिया में अलग-अलग जगहों पर होता है, वो आपकी होस्टिंग से डेटा उठाते हैं और इस पूरी दुनिया में फैले हुए सर्वर्स तक एक-एक कॉपी पहुंचा देते हैं। इसके बाद जब भी कोई भी एक विजिटर कहीं से भी आपकी वेबसाइट को रिक्वेस्ट करता है तो आपकी होस्टिंग से वो डेटा उसके पास नहीं पहुंचता है, बल्कि इस CDN कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क के किसी एक सर्वर से जो भी उसके सबसे पास में होता है वहां से पहुंच जाता है। ये CDN का बेनिफिट होता है। सो सिमिलरली Image CDN भी बहुत काम आते हैं, because Image CDN भी आपकी वेबसाइट के इमेजेस को यूजर की लोकेशन के पास वाले सर्वर से सबसे पहले जल्दी से पहुंचा देते हैं। नाउ अगर आप ध्यान से सोचें तो आप पाएंगे कि जो इमेजेस होती हैं वो किसी भी वेबसाइट का सबसे ज्यादा हैवी पार्ट होती हैं। आपकी CSS, आपकी HTML, आपका JS उतना ज्यादा साइज नहीं लेता जितनी एक इमेज लेती है। सो, जब Image CDN आप यूज करते हैं, जब आप एक ऐसा CDN यूज करते हैं जो इमेज स्पेसिफिक है, तो आपकी वेबसाइट का जो सबसे हैवी पार्ट है वो यूजर की लोकेशन के पास वाले सर्वर से उसके पास पहुंच जाता है। सो यूजर को टाइम की बचत होती है, उसके पास वेबसाइट जल्दी लोड हो जाती है और आपके सर्वर से बार बार जो हैवी इमेजेस हैं वो नहीं जा रही हैं, तो आपका जो होस्टिंग प्लान है वो भी कम यूज होता है, उसमें भी बचत हो जाती है। ऑब्वियसली शेयर्ड होस्टिंग की बात यहाँ मैं नहीं कर रहा हूँ, जो अच्छे सर्वर्स होते हैं वो इस मामले में बचत कर पाते हैं। सो ये Image CDNs आपकी वेबसाइट की जो इमेजेस हैं उनको JPEG से उठाकर वेबपी में कन्वर्ट कर सकते हैं, AVIF में कन्वर्ट कर सकते हैं, और बिकॉज ये Image CDN प्लगइन ही है जो आपकी वेबसाइट पर इमेज को दिखाने वाला है, सो वो डिसाइड कर सकता है कि कौन सा ब्राउजर AVIF को सपोर्ट करता है, सो AVIF इमेज दिखाएगा। अगर कोई ब्राउजर AVIF को सपोर्ट नहीं करता है, वेबपी को सपोर्ट कर सकता है, तो वहां पर वेबपी को दिखाएगा। और उसके अलावा अगर कोई भी एक बहुत ही पुराना ब्राउजर है जहां पर AVIF या वेबपी दोनों नहीं काम करें तो वहां पर JPG या PNG को शो कर सकता है। तो इस तरह का जो डायनेमिक काम है ये पूरा का पूरा Image CDN अपने आप कर लेता है। सो आपको आपकी वेबसाइट पर इमेज ऑप्टिमाइजेशन प्लगइन की आज की तारीख में जरूरत नहीं है। What you need is Image CDN और image caching plugin. So image CDN plugins आपकी वेबसाइट की इमेज को अलग-अलग सर्वर पर लेकर जाएंगे, उसे फॉर्मेट कर लेंगे, उसे क्रॉप कर लेंगे, उसे रिसाइज कर लेंगे। और Image Caching प्लगइन जो ये ऑप्टिमाइज, हाईली ऑप्टिमाइज अलग-अलग सर्वर से आने वाली इमेजेस है, उसको यूजर की डिवाइस पर सेव भी कर देगी, ताकि अगर बार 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 यूजर आपकी वेबसाइट के पेजेस को विजिट कर रहा है, अलग-अलग पेजेस पर जा रहा है, बहुत सारे सेशंस कर रहा है, तो ये इमेजेस जो CDN से आने वाली है ये भी बार बार ट्रांसफर नहीं होगी, वहां पर भी आपकी बचत होगी। सो अब आगे के वीडियो में हम इमेज ऑप्टिमाइजेशन प्लगइन को नहीं देखेंगे, बिकॉज इमेज ऑप्टिमाइजेशन प्लगइन आज की तारीख में आपको यूज नहीं करनी चाहिए। इमेज ऑप्टिमाइजेशन प्लगइन सारा का सारा ऑप्टिमाइजेशन आपके सर्वर पर करते हैं।
अगर कन्वर्जन करना है तो भी आपके सर्वर पर होगा, अगर रिसाइज करना है तो भी आपके सर्वर पर होगा। आपकी होस्टिंग पर लोड बढ़ता है, आपकी होस्टिंग पर स्पेस ज्यादा खर्च होता है। सो हम इमेज ऑप्टिमाइजेशन प्लगइन को यहीं से हटा देते हैं एक्सप्लेनेशन के साथ ही। हम फोकस करेंगे Image Caching प्लगइन पर और Image CDN पर। नाउ यहां पर एक क्वेश्चन आता है कि Image CDN अपने आप में फ्री नहीं होते हैं। फ्रीमियम वर्जन मिल जाएगा आपको, कुछ एक छोटा मोटा प्लान आपको फ्री में मिल जाता है, लेकिन एक लिमिट से ज्यादा अगर आपकी website पर इमेज है या अगर ट्रैफिक ज्यादा है, बैंडविड्थ कम पड़ रही है, तो वहां पर आपको थोड़ा बहुत पे करना पड़ता है। आपको एक प्लगइन मैं बताऊंगा जो आप यूज कर सकते हैं फ्री में, आप स्टार्ट कर सकते हैं उसका यूज फ्री में। करीब पच्चीस हजार के आसपास जो इमेज होती है, कन्वर्जन होता है, वो आपको फ्री में मिल जाएंगे। उससे ज्यादा अगर आप यूज करना चाहते हैं तो आपको पे करना पड़ेगा, बट जो पेमेंट है वो भी बहुत कम क्वांटिटी में। सो Image CDN के बारे में बातें होंगी अभी थोड़ी देर बाद, दो मिनट बाद। इससे पहले हम Image Caching के जो प्लगइन्स हैं उनको देख सकते हैं। कुछ फ्री प्लगइन देखते हैं और कुछ पेड प्लगइन देखते हैं। सबकी प्रोसेस को एक एक करके समझ लेते हैं। मोर और लेस ऑप्शन सब में सेम मिलते हैं। जो पेड प्लगइन्स है उसमें ऑब्वियसली दो चार ऑप्शन ज्यादा होंगे, बट इतना कोई दिल छोटा करने की जरूरत नहीं है। फ्री प्लगइन्स भी आपको अच्छा खासा रिजल्ट दे देते हैं। सो आते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और इन प्लगइन्स को देखते हैं एक एक करके। सो हम अपनी डमी website में है और हम यहाँ पर सबसे पहले Image Caching के दो तीन प्लगइन देखेंगे और इनमें आप इमेज की सेटिंग्स को कैसे कैसे आप एक्सेस कर सकते हैं और कैसे यूज़ कर सकते हैं उनको देखते हैं। तो सबसे पहले हम एक फ्री प्लगइन में है जिसका नाम है WP Optimize। WP Optimize को आप इंस्टॉल करने के बाद जब आप उसके सेटिंग वाले सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पर आपको इमेजेस का ऑप्शन मिलता है। सबसे पहले आप इमेज वाले ऑप्शन पर आएंगे और यहाँ पर आपको सबसे पहले ऑप्शन दिखाई दे रहा है automatically compress newly add images का। नाउ अगर आप Image CDN को यूज़ नहीं करने जा रहे हैं तो आप इस ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं, जिससे जो कंप्रेस करने का काम है वो ये प्लगइन आपके सर्वर पर ही करेगा। But I don't recommend it, I recommend कि आप Image CDN को यूज़ करें। बट जस्ट इन केस अगर आपकी टेस्ट website है या आप क्लाइंट की website पर काम कर रहे हैं और वो CDN को बिल्कुल भी यूज़ करना ही नहीं चाहता है, तो आप यहाँ पर इस ऑप्शन को टर्न ऑन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है show compression meta box for images dashboard on media page. तो ये बेसिकली आपके डैशबोर्ड पर जो भी आपका मीडिया से रिलेटेड जो भी डेटा है वो दिखाएगा, तो आप इसे ऑन रहने दे सकते हैं। इससे यूजर को, जो आपकी website पर आने वाले यूजर हैं, उनको कोई भी फायदा नुकसान नहीं होने वाला है। इसके बाद यहाँ पर कंप्रेशन के ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, prioritize retention of detail, prioritize maximum compression. Maximum compression मतलब आपकी website की जो इमेजेस हैं उनका साइज बहुत कम कर दिया जाएगा, हो सकता है क्वालिटी थोड़ी सी डाउन भी हो जाए, राइट। दूसरा ऑप्शन है यहाँ पर प्रियोरिटाइज रिटेंशन ऑफ डिटेल, यानी कि आपकी website की इमेजेस की क्वालिटी नहीं डाउन की जाएगी, बट फिर भी क्वालिटी को बनाकर रखते हुए जितनी बचत हो सकती है उतना रहने दिया जाएगा। यहाँ पर अगर आपकी website बहुत बड़ी है या आप अपनी website पर बहुत सारी इमेजेस यूज करते हैं, फॉर एग्जाम्पल एक न्यूज साइट है, तो यहाँ पर आप इस फर्स्ट ऑप्शन को टिक कर सकते हैं, अदरवाइज आपको यूजुअली इस ऑप्शन को ही टिक रहने देना चाहिए। नाउ अगर आप बहुत ज़्यादा ब्रेव फील कर रहे हैं या फिर आप थोड़ा बहुत टेक्निकल प्रॉब्लम को हैंडल कर सकते हैं, तो मेरा सजेशन है कि आप कस्टम बटन को क्लिक करें और यहाँ पर इस स्लाइडर को बीच में लाकर छोड़ दें, यानी कि करीब करीब 40-50% के बीच की जो डिटेल है वो बची रहेगी और साइज भी कम हो जाएगा। सो यहाँ पर आपका नुकसान नहीं होगा, बट फिर भी जस्ट इन केस एक बार इस ऑप्शन को यूज करने के बाद, सेव करने के बाद जाकर एक बार अपनी website को विजिट करिए और देखिए कि इमेजेस बहुत ज़्यादा गड़बड़ तो नहीं लग रही। अगर गड़बड़ लग रही है तो थोड़ा सा आप एक नॉच ऊपर कर सकते हैं, बट यूजुअली यहाँ पर थर्ड जो यहाँ पर ये थर्ड आपको एरो दिखाई दे रहा है, टिक दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप लाकर अगर इस ऑप्शन को सेव कर देते हैं तो भी आपकी इमेजेस की क्वालिटी सेम बनी रहती है, कोई दिक्कत नहीं होती। इसके बाद है create WebP version of images, इस ऑप्शन को भी आप क्लिक कर सकते हैं, इससे आपकी इमेजेस जो है वो वेबपी में कन्वर्ट होने लगेगी। अगेन अगर आप Image CDN को यूज करने जा रहे हैं, जिसके बारे में अभी हम दो मिनट में बात करते हैं, तो आपको इस ऑप्शन को ऑन करने की जरूरत नहीं है, वेबपी का कन्वर्जन आपका CDN अपने आप कर लेगा। सो अदरवाइज आप इस ऑप्शन को टिक रहने देते हैं। और इसके बाद यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पर सही सलामत टिक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर बैकअप ओरिजिनल इमेजेस का ऑप्शन है, यानी कि जब आपकी इमेजेस को कंप्रेशन किया जाएगा, जब उनके ऊपर काम किया जाएगा, तो आपकी जो ओरिजिनल इमेज है उसका एक कॉपी सेव कर लिया जाएगा जो आपके पास होना चाहिए। दूसरा है automatically delete backup images after fifty days, right, यानी कि जो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन में जो बैकअप लिया जा रहा है इमेजेस का, उसको 50 डेज के बाद डिलीट करना है या नहीं करना है। नाउ इस ऑप्शन को आप ऑफ कर दें अगर आप नहीं चाहते हैं कि आपकी ओरिजिनल इमेजेस डिलीट हो। लेकिन अगर आपकी website पर बार बार इमेजेस अपलोड की जाती हैं, बहुत ज़्यादा इमेजेस अपलोड की जाती हैं, तो आपकी होस्टिंग ऐसा ना हो कि उस पर स्पेस की कमी हो जाए, तो इस ऑप्शन को आप टिक कर सकते हैं। इसके बाद एक ही ऑप्शन है preserve EXIF data. EXIF data basically image का मेटा डाटा होता है। फॉर एग्जांपल किस कैमरे से इमेज ली गई थी, किस दिन इमेज ली गई थी, किस टाइम पर इमेज ली गई थी, उस टाइम नक्षत्र, राशिकाल, राहुकाल क्या था, वो सारी डिटेल यहाँ पर सेव करी जाती है, इमेज में सेव होती है। और वो इमेज का जो मेटा डेटा है, जो एक्सिफ डेटा है, वो आपके काम का नहीं होता है। website के जो यूजर्स हैं उनको उस एक्सिफ डेटा से कोई लेना देना नहीं होता है। सो आप इस ऑप्शन को ऑफ रखें। अगर आप इस सारे डेटा को सेव करके रखना चाहते हैं, अगर आपकी एक फोटोग्राफी website है जिस पर आप नहीं चाहते हैं कि सारा डेटा उड़ जाए, तो आप इस ऑप्शन को ऑन करेंगे। अदरवाइज आप इसे ऑफ रहने देंगे तो अपने आप ये प्लगइन इस पूरे मेटा डेटा को डिलीट कर देगा और आपकी इमेजेस का साइज कम हो जाएगा और कम हो जाएगा, राइट। इसके बाद आपको ऑप्शन जो है ये यहाँ पर अपने सारे ऑप्शन अपने आप से सेट कर दिए हैं, सारा काम आपका डन हो गया, ऑटोमेटिकली सेव हो गया। इसमें इसमें यहाँ पर सेव का बटन नहीं दिखाई दे रहा है बिकॉज ये ऑप्शन अपने आप सेव करता जा रहा है। सो, सिर्फ इतना करना है और WP Optimize आपकी website की जो इमेजेस हैं उनको ऑप्टिमाइज करना शुरू कर देगा। सो, आपको सिर्फ इतना करना है और यहाँ पर आपकी जो इमेजेस हैं वो WP Optimize ने ऑप्टिमाइज करनी शुरू कर दी। एक छोटा सा प्लगइन है। इसके बाद यहाँ पर कैशिंग के ऑप्शन है, आप इसे ऑन कर देंगे तो आपकी जो website की इमेजेस हैं वो ऑटोमेटिकली ऑप्टिमाइज होने के बाद आपके website के जो विजिटर्स हैं उनकी डिवाइस पर सेव होना शुरू हो जाएगा, कैशिंग का काम चालू हो जाएगा। इसके बाद जो दूसरा फ्री प्लगइन हम देखने जा रहे हैं उसका नाम है W3 Total Cache। काफ़ी पुराना प्लगइन है, बहुत ही फेवरेट प्लगइन है। जब तक मेरी WP Rocket को यूज़ करने की हैसियत नहीं हुई थी, <laughs> इतने अच्छे क्लाइंट्स नहीं हुआ करते थे कि जो WP Rocket को अफोर्ड करें, तब तक मैं W3 Total Cache को बहुत यूज़ किया करता था। इधर काफ़ी टाइम हो गया है। सो हम एक बार W3 Total Cache पर आ जाते हैं और उसको भी देखते हैं। सो हम यहाँ पर W3 Total Cache पर आ चुके हैं। मैं ये इस प्लगइन को कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे एक्टिवेट करना है, ये सब नहीं सिखाऊंगा। I am hoping कि जो लोग image SEO related video देख रहे हैं उन्हें ये बेसिक प्रोसेस ऑलरेडी आती हैं। So W three total cache की हम जनरल सेटिंग्स पर आ गए हैं और यहाँ पर आपको मीडिया रिलेटेड एक सेटिंग दिखाई दे रही है जो है WebP converter. WebP converter वाले सेक्शन पर आने के बाद आपको यहाँ पर सिर्फ एक चेकबॉक्स दिखाई दे रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे और WebP conversion automatically option enable हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक छोटा सा नोटिफिकेशन आपको दिखाई दे रहा है कि अगर आप फ्री वर्जन यूज कर रहे हैं इस प्लगइन का तो आप सिर्फ एक महीने में हंड्रेड आवर्स तक का और पूरे महीने में थाउजेंड आवर्स तक का ही कन्वर्जन यूज़ कर सकते हैं। ये छोटी सी लिमिटेशन है but as a free user इनको झेलना पड़ता है। इसके अलावा यहाँ पर एडवांस सेटिंग का ऑप्शन भी आपको दिखाई दे रहा है। मैंने बहुत जल्दी क्लिक कर दिया था इस बटन पर, सेव सेटिंग पर पहले क्लिक करते हैं एंड then इसके बाद वापस आते हैं वेबपी कन्वर्जन पर और एडवांस सेटिंग पर एक बार क्लिक कर देते हैं। कुछ दो चार ऑप्शन इनको देख लेते हैं। यहाँ पर अगेन कंप्रेशन का टाइप पूछा जा रहा है, लॉसी या फिर लॉसीलेस, राइट। अभी थोड़ी देर पहले जो हमने दूसरा प्लगइन देखा था WP Optimize, उसमें भी कंप्रेशन के टाइप पूछे जा रहे थे और आपसे बार-बार कंप्रेशन टाइप को बहुत सारे प्लगइन्स में अलग-अलग जगहों पर पूछा जा सकता है और आपको तीन वर्ड हमेशा दिखाई देंगे, लॉसी, लॉसीलेस और ग्लॉसी। यहाँ पर ग्लॉसी ऑप्शन आपको दिखाई नहीं दे रहा है बट वो भी ऑप्शन कई बार दिखाई देता है। तो एक बार हम पहले लॉसी, ग्लॉसी और लॉसीलेस के बीच के डिफरेंस को समझ लेते हैं। कैमरा वापस ऑन करते हैं और फिर चालू करते हैं। सो, यहाँ पर आप तीन वर्ड को बार-बार देख रहे हैं, लॉसी, ग्लॉसी और लॉसलेस। नाउ इन तीनों के बीच में डिफरेंस क्या है इसको एक बार समझ लेते हैं ताकि आपको जिन भी प्लगइन्स पर ये तीनों वर्ड दिखाई देते हैं, चाहे आपको कल को आपके Image CDN वाले टूल पर वहां पर भी ये तीनों ऑप्शन अगर दिखाई देते हैं, तीन वर्ड दिखाई देते हैं, तो आप अपने आप डिसाइड कर सकें कि आखिर इन तीनों में डिफरेंस क्या है। लॉसी का मतलब क्या होता है? लॉसी कंप्रेशन का वो मेथड है जिसमें आपकी इमेज से जो डेटा है, ऐसा डेटा जो ह्यूमन आई नॉर्मली नहीं देख पाती है, और ये चीज इन प्लगइन का एल्गोरिथम ऑटोमेटिकली डिसाइड करती है कि कौन सी ऐसी डिटेल है आपकी इमेज के अंदर जिसको ह्यूमन आई नहीं देख पाएगी। बहुत छोटी-छोटी डिटेल होती है, जो डेटा होता है उसको डिलीट कर दिया जाता है आपकी इमेज से। नाउ इमेज में से अगर डेटा डिलीट कर दिया जाएगा तो इमेज का साइज हल्का हो जाएगा, इमेज आपको दिखाई वैसी ही देगी। नाउ कितना परसेंट यहाँ पर इमेज की क्वालिटी डाउन होगी ये डिपेंड करता है कि आप कितना परसेंट कन्वर्जन मैट्रिक्स यूज करते हैं, बट मोर और लेस अगर आप थ्योरी समझना चाहते हैं तो लॉसी फॉर्मेट के कंप्रेशन में आपकी इमेज से डेटा परमानेंटली हटा दिया जाता है, वो डिलीट हो जाता है और आपकी इमेज का साइज कम हो जाता है। नाउ इसका फायदा क्या है? आपकी इमेज का साइज बहुत कम हो जाता है और नुकसान क्या है कि अब अगर आप चाहें तो उस डेटा को वापस गेन नहीं कर सकते, वो इमेज की क्वालिटी कंप्लीटली परमानेंटली कम हो जाती है, उसे वापस गेन नहीं किया जा सकता है। नाउ दूसरा वर्ड आता है लॉसलेस। लॉसलेस का मतलब होता है कि जो आपकी इमेज है उसमें से डेटा को डिलीट नहीं किया जाता है, सिर्फ उसे कंप्रेस कर दिया जाता है, उसके साइज को कम कर दिया जाता है, जिप कर दिया जाता है, बट आपकी जो इमेज है उसमें से डेटा को डिलीट नहीं किया जाता है। तो अगर आप चाहें तो कल को इसी इमेज को दूसरे किसी प्लगइन को यूज करके, दूसरे किसी एल्गोरिथम को यूज करके उस इमेज को साइज को वापस नॉर्मल किया जा सकता है, क्वालिटी भी इंप्रूव की जा सकती है।
नाउ तीसरा वर्ड आता है ग्लॉसी। ग्लॉसी, लॉसी और लॉसीलेस दोनों के बीच का वर्ड है। ग्लॉसी मेथड में कुछ डिटेल्स को परमानेंटली डिलीट कर दिया जाता है, जो 100% श्योर है कि ह्यूमन आई कभी नहीं देखने वाली, वो एब्सोल्युटली कंप्लीटली एक्स्ट्रा डिटेल है उसे हटा दिया जाता है, लेकिन कुछ डिटेल को सेव करके रखा जाता है, जिप करके रखा जाता है, जिससे उसका साइज कम हो जाता है। सो यहाँ पर अगर हम देखें कि सबसे अच्छा मेथड क्या है कंप्रेशन का, लॉसी, इसमें सबसे कम साइज मिलता है आपको, लेकिन इमेज का जो क्वालिटी है वो परमानेंटली अपने आप में कम हो जाती है। लॉसीलेस में इमेज की क्वालिटी परमानेंटली डाउन नहीं होती है, लेकिन इसमें जो सेविंग है, जो डेटा की सेविंग है, वो बहुत कम होती है। और ग्लॉसी इन दोनों के बीच का ऑप्शन है, थोड़े फायदे लॉसी वाले हैं और थोड़े फायदे लॉसीलेस वाले हैं। सो आई ऑलवेज रिकमेंड कि आप एक बार देखें, चेक करें आपकी website की जो इमेजेस हैं उनको एक बार आप वेरीफाई करके देख लें। लॉसी और ग्लॉसी में से कोई भी एक ऑप्शन चूज करेंगे तो आपका बेनिफिट हो जाएगा। लॉसीलेस को नहीं यूज करना चाहिए बिकॉज उसमें गेन बहुत ज्यादा नहीं होता है, और लॉसी फॉर्मेट को यूज करने कोई बहुत ज्यादा बड़ा नुकसान नहीं है बिकॉज इमेजेस की एक कॉपी आपके पास ऑलरेडी है आपने सेव करके रखी हुई है। अगर आप इमेजेस को अपने कंप्यूटर से डिलीट ही कर रहे हो तो एक अलग बात है, राइट। सो आप यहाँ पर जब भी किसी प्लगइन में ऑप्शन मिलता है आपको तो लॉसी या ग्लॉसी में से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। सो, यहाँ पर आप इन दोनों प्लगइन के बीच में आप लॉसी ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें अगर आपकी इमेजेस का बैकअप आपने ऑलरेडी रखा हुआ है। ओके, इसके बाद आपको ऑटो कन्वर्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। Yes, obviously you should auto convert. आप एक बार इमेज अपलोड करें और इसके बाद जाकर वापस हर बार इमेज अपलोड करने के बाद यहाँ पर बटन क्लिक करें, अच्छा नहीं लगता। Visibility is set to always. अगर ये एक्सटेंशन इनएक्टिव हो जाता है तो भी ऐसा ना हो कि वेबपी आपकी ना दिखाई दे। तो यहाँ पर आप विजिबिलिटी में ऑलवेज को ही सेलेक्ट रहने दें। इसके अलावा यहाँ पर टूल्स दो दिखाई दे रहे हैं, नंबर वन कन्वर्ट ऑल और नंबर दो रिवर्ट ऑल। सो आप कन्वर्ट ऑल पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपकी website पर जितनी भी इमेजेस हैं वो सारी की सारी कन्वर्ट हो जाएंगी वेबपी में। तो यहाँ पर सिर्फ इतनी ही सेटिंग्स हैं डब्ल्यू थ्री टोटल कैश में। इसके अलावा जैसे ही आप अपने इस कैशिंग प्लगइन में पेज कैश को इनेबल करेंगे तो आपकी website की जो इमेजेस हैं वो यूज़र की डिवाइस पर सेव होने लगेंगी। सो ये थी डब्ल्यू थ्री टोटल कैश की इमेज रिलेटेड सेटिंग्स। इसके बाद हम वापस आते हैं एक बार जनरल सेटिंग ऑप्शन में और यहाँ पर पेज कैश जो ऑप्शन है इसको इनेबल कर देना। आप मेथड को डिस्क इनहांस पर रखें, कोई दिक्कत नहीं है। और जैसे ही आप पेज कैश इनेबल कर देते हैं उसके बाद आपकी website की जो इमेजेस हैं वो विजिट करने वाले यूजर्स की डिवाइस पर ऑटोमेटिकली सेव होने लगेंगी और आपकी जो website है वो थोड़ी सी फास्ट अपीयर होना शुरू हो जाएगी। सो ये थे दो free plugin, W three optimize और डब्ल्यू थ्री टोटल कैश। अब हम आते हैं पेड प्लगइन के ऊपर, जो है हमारा सबसे पहले Flying Press. देखते हैं कि आखिर ये क्या एक्स्ट्रा ऑप्शन हमको प्रोवाइड करता है। सो Flying Press के ऑप्शन देखने के लिए आप Flying Press बटन पर क्लिक करेंगे। सो Flying Press अभी फिलहाल मेरा रिकमेंडेड प्लगइन है। अभी तक मैं WP Rocket को रिकमेंड किया करता था, बट WP Rocket भी अच्छा है। अगर आप यूज़ करें ऑलरेडी, आपने ऑलरेडी सब्सक्रिप्शन परचेज कर रखा है तो कोई दिक्कत नहीं, आप यूज़ कर सकते हैं। बट Flying Press ज़्यादा बेटर है आज की तारीख में WP Rocket से। अगर ये सिचुएशन आगे चेंज होती है तो फिर हम बदल लेंगे अपनी रिकमेंडेशन को। तो यहाँ पर Flying Press के डैशबोर्ड में आ चुका हूँ और मुझे इमेजेस बटन पर क्लिक करना है। नाउ यहाँ पर इमेजेस में आपको लेजी लोडिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। लेजी लोडिंग के बारे में वैसे तो मैं बात करने वाला हूँ ज़्यादा डिटेल में आगे आने वाले वीडियो में, जहां पर हम लेजी लोडिंग और एटीएफ वगैरह के बारे में बात करेंगे। बट यहाँ पर फिलहाल जो आपके काम की जो ऑप्शंस हैं वो क्या है, सबसे पहले add missing width and height वाला ऑप्शन आप इनेबल कर सकते हैं, जिससे अगर आपकी इमेज के साथ में, अगर आपके सीएसएस में कहीं पर इमेज का साइज मेंशन नहीं है सीएसएस के अंदर ही, तो वहां पर ही मेंशन कर देगा, जिससे आपकी इमेजेस के साइज को गेस करना नहीं पड़ेगा ब्राउजर को, और जो लेआउट शिफ्ट है आपकी वेबसाइट पर जो क्रिएट हो रहा है वो अपने आप में कम हो जाएगा। इसके बाद है दूसरा option host Gravatar images locally, यानी कि जो ग्रेविटार इमेजेस होती हैं वो लोकली आपकी वेबसाइट पर सेव कर दी जाएंगी और आपकी वेबसाइट से सर्व की जाएंगी। इससे फायदा ये होगा कि डीएनएस रिक्वेस्ट जो है वो कम हो जाएंगे। सो इस ऑप्शन को भी हम टिक कर लेते हैं और प्री लोड क्रिटिकल इमेजेस का ऑप्शन ऑलरेडी टिक है, इसको यहाँ पर सेव कर देते हैं। इमेज रिलेटेड ऑप्शन सारे के सारे सेव हो चुके हैं। अगर आपने ये प्लगइन इंस्टॉल किया है तो कैशिंग ऑलरेडी इनेबल हो चुकी है और आपकी वेबसाइट की जो इमेजेस हैं वो यूजर की डिवाइस पर सेव होने लगेगी। Image Caching का जो ऑप्शन है वो ऑलरेडी इनेबल हो चुका है। सिमिलरली अगर हम WP Rocket में जाएं तो वहां पर भी सिमिलरली ऐसे ही ऑप्शन मिलते हैं। एक बार WP Rocket का भी डैशबोर्ड आपको दिखाई देता हूं, क्योंकि बहुत सारे लोग WP Rocket को ऑलरेडी यूज कर रहे हैं। अब हम आ गए हैं WP Rocket के डैशबोर्ड में। यहाँ पर हमें जाना होगा मीडिया सेटिंग्स में। मीडिया सेटिंग्स में आने के बाद सबसे पहले अगेन आपको लेजी लोड वाले ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, इसको आप ऑन रहने दें, इसको एक्सप्लेन मैं करूंगा अगले वीडियो में। दूसरा ऑप्शन है enable for CSS background images, यानी कि जो आपकी बैकग्राउंड इमेजेस हैं जो नॉर्मली इमेज टैग में नहीं होती हैं, सीएसएस के जरिए इनेबल की जाती हैं, वो कई बार इमेज ऑप्टिमाइजेशन से बाहर रह जाती थी, उन्हें अब ये जो पेड प्लगइन्स हैं वो सपोर्ट करते हैं। जो पेड प्लगइन और फ्री प्लगइन्स के बीच का जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो यही है कि जितनी भी बैकग्राउंड इमेजेस होती हैं वो free plugin most of the time, I don't know, मुझे भी from top of my head मुझे याद नहीं आ रहा है कोई भी ऐसा फ्री प्लगइन हो जो बैकग्राउंड इमेजेस को भी ऑप्टिमाइज करता हो। If there is please correct me in the comment section, but paid plugin हमेशा बैकग्राउंड इमेजेस का भी ध्यान रखते हैं। सो यहाँ पर इस ऑप्शन को आपको टिक रहने देना है। Enable for I frame and videos, इसको भी टिक रहने देना है। Replace YouTube I frame with preview images, इसको भी इनेबल रहने देना है। एंड then इसके बाद ऐड मिसिंग इमेज डायमेंशन, इस ऑप्शन को भी टिक रहने देना है। सो Flying Press में भी आपको ये सेम ऑप्शन इस नाम से दिखाई दे रहा था, add missing width and height. And जब हम आ जाते हैं WP Rocket में तो यहाँ पर यही सेम ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ऐड मिसिंग इमेज डायमेंशन नाम से। तो दोनों ऑप्शन सेम है और दोनों ही प्लगइन में इन दोनों को टिक रहने देना है। इसके बाद सेव चेंजेस बटन पर क्लिक कर दीजिए और आपका Image Caching का, इमेज ऑप्टिमाइजेशन का जो पार्ट था वो यहीं से डन हो जाता है। तो यहाँ पर आपने दो फ्री प्लगइन देख लिए और दो पेड प्लगइन देख लिए। अब हम आते हैं Image CDN के ऊपर। Image CDN के लिए मैं आपको दो प्लगइन दिखाऊंगा। ये दोनों ही प्लगइन फ्री और पेड दोनों ऑप्शन में आते हैं। आपको कुछ फीचर फ्री वर्जन में मिल जाएंगे और अगर आप बहुत ज़्यादा बड़ी वेबसाइट को हैंडल कर रहे हैं, आपकी वेबसाइट पर इमेजेस बहुत ज़्यादा हैं, तो आपको पेड प्लान भी लेना पड़ेगा। सो इनके सेटअप को हम एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले जाते हैं Optimole पर और इसके बाद आएंगे Cloudinary पर। सो, हम आते हैं image optimization service by Optimole plugin. ये इस प्लगइन का नाम है, इसको मैं एक्टिवेट कर रहा हूँ। और एक्टिवेट करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी ईमेल आईडी देनी होगी ताकि आपकी वेबसाइट के लिए एक फ्री अकाउंट यहाँ पर बन सके। ये प्रोसेस काफ़ी सीमलेस है, मैं आपके सामने करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं अपनी एक ईमेल आईडी एंटर कर देता हूँ और क्रिएट एंड कनेक्ट अकाउंट जो ये बटन है इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहीं से प्रोसेस चालू हो जाएगा इमीडिएटली।
और ये छोटा सा एक डैशबोर्ड एक आपको प्रोग्रेस बार दिखाई दे रहा है, इसको पूरा हो जाने देते हैं। जो भी एनिमेशन दिखाई दे रहे हैं एक बार कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आपकी website जो है ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो गई, कहीं पर भी कुछ भी एपीआई की वगैरह लेकर पेस्ट करने का लफड़ा नहीं है, सब कुछ ऑलरेडी ऑटोमेटिकली सेटअप है। नाउ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको 5000 मंथली विजिट्स का कोटा मिल रहा है, यानी कि अगर आपकी website पर जो इमेजेस हैं उनको देखने के लिए यूज़र आ रहे हैं, अच्छी अच्छी इमेजेस उनको देखने के लिए, कंटेंट पढ़ने के लिए जो यूज़र्स आ रहे हैं, वो 5000 तक एक महीने में आ सकते हैं। 5000 से अगर ऊपर होगा तो फिर Optimole की सर्विस काम नहीं करेगी। नाउ ये प्लगइन आपकी website की इमेजेस को ऑप्टिमाइज भी करता है, कन्वर्ट भी करता है और इसके बाद साथ में सीधे सीधे आपकी website पर दिखा भी देता है। यहाँ पर अगर आप साइड में देखें तो एक छोटा सा ये इमेजेस का डोमेन दिखाई दे रहा है, इसका मतलब है कि यही आपकी Image CDN का टोटल यूआरएल है। सो, इस डैशबोर्ड को हम एक बार यहीं पर ऐसे ही रहने देते हैं और सेटिंग्स बटन पर आ जाते हैं। सेटिंग्स बटन पर आने के बाद आपको कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, इन ऑप्शन को समझना जरूरी है। सबसे पहले इनेबल Optimole इमेज हैंडलिंग, यानी कि Optimole प्लगइन आपकी website की इमेजेस को हैंडल करना शुरू करे, ऑप्टिमाइज भी करे, सर्व भी करे, हर जगह दिखाए करे, सारा सब कुछ करे। इस ऑप्शन को बाय डिफॉल्ट यहाँ पर ऑन कर दिया गया है। अगर आप इसे ऑफ कर देते हैं गलती से तो Optimole आपकी website पर काम ही नहीं करेगा। तो इसको ऑन रहने देना है। दूसरा ऑप्शन ऑलरेडी यहाँ पर इनेबल है, यानी कि आपकी website की जो इमेजेस हैं उनको स्केल करने का काम Optimole करेगा, अपने आप छोटा करना है जिन भी इमेजेस को उनको छोटा करके छोटे साइज में ही सर्व करेगा। ठीक है, तो ये काम यहाँ पर इनेबल हो जाता है। ऑलरेडी लेजी लोडिंग को भी इनेबल कर दिया, इन दोनों ऑप्शन को ऑन रहने देना है। इसके बाद यहाँ पर सबसे लास्ट में ऑप्शन आपको जो दिखाई दे रहा है ये इनेबल Optimole बैज। अगर आपकी एक छोटा सा ब्लॉग है जिस पर आप एक्स्ट्रा खर्च नहीं करना चाहते हैं, आप पेड प्लगइन को यूज़ नहीं करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि Optimole का बेनिफिट आपको और ज़्यादा मिलता रहे, तो आप इस इनेबल Optimole बैज को ऑन कर सकते हैं। अगर आप इसे ऑन कर देते हैं तो आपकी website पर Optimole का नाम दिखाई देगा, ब्रांडिंग दिखाई देगी, बट आपको ज़्यादा विजिट भी मिल जाएंगी, ट्वेंटी थाउजेंड एक्स्ट्रा विजिट मिलेंगी। सो पच्चीस हज़ार यूज़र आपकी website पर आ सकते हैं। आई थिंक ये बहुत अच्छा ऑप्शन है अगर आपकी स्मॉल बिजनेस website है जहाँ पर आप इस ब्रांडिंग का बहुत ज़्यादा नुकसान आपको नहीं झेलना पड़ेगा, या फिर अगर आपका एक छोटा ब्लॉग है तो आप इस ऑप्शन को ऑन करके एक्स्ट्रा फायदा उठा सकते हैं। यहाँ पर एडवांस सेक्शन में जो सबसे पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है वो है automatic best image format selection. इस ऑप्शन को जब आप ऑन करते हैं तो आपकी website के जो यूजर्स हैं वो जिस भी डिवाइस से आ रहे हैं, जिस भी ब्राउजर को यूज कर रहे हैं, उसके बेस पर Optimole ऑटोमेटिकली एक बेस्ट इमेज फॉर्मेट सेलेक्ट करेगा, चाहे वो AVIF हो या वो वेबपी हो या वो जेपीजी हो या पीएनजी हो, और उसी फॉर्मेट में इमेज को सर्व करेगा। ये सारा काम सिर्फ एक बटन के टिक करने से हो जाएगा। इसके अलावा जो नेटवर्क बेस्ड ऑप्टिमाइजेशन है, अगर कोई यूजर एक स्लोअर नेटवर्क पर है तो आपकी website की जो इमेजेस हैं वो और ज़्यादा ऑप्टिमाइज करके उनको सर्व की जाएगी। इस ऑप्शन को भी आपको ऑन कर देना है। इसके अलावा यहाँ पर दो तीन ऑप्शन और हैं, फॉर एग्जांपल सीएसएस और जेएस को भी Optimole के थ्रू भेजना। अगर आप Image CDN के अलावा किसी और CDN को यूज़ नहीं कर रहे हैं, website की बाकी फाइल्स के लिए कोई और CDN यूज़ कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल क्लाउडफ्लेयर को यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो आप इस ऑप्शन को भी इनेबल कर सकते हैं और आपकी website की जो सीएसएस और जेएस फाइल्स हैं वो भी Optimole के थ्रू ही जाएंगी और वो आपकी website की जो स्पीड है वो और भी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। GIF to video conversion आप इसको ऑन कर सकते हैं, बट कोई बहुत ज़्यादा इससे बेनिफिट नहीं होने वाला है।
इसके बाद यहाँ पर रीसाइज का ऑप्शन आता है। स्मार्ट क्रॉपिंग, यानी कि अगर आप अपनी website पर इमेजेस आपकी डिजाइनर ने बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े साइज में अपलोड किए हैं लेकिन आप सी एस एस के जरिए उसे क्रॉप कर रहे हैं, तो स्मार्ट क्रॉपिंग वाले ऑप्शन को इनेबल करके आप अपनी website की इमेजेस हैं उनको क्रॉप कर सकते हैं। ये प्लगइन अपने आप में ही क्रॉप कर देगा। रेटिना क्वालिटी, अगर आपकी website के बहुत सारे यूज़र आईफोन या आईओएस डिवाइसेस से आते हैं तो आप इस रेटिना क्वालिटी को चेक कर सकते हैं, जिससे आपकी website के जो आईओएस यूज़र्स हैं उनको ज़्यादा बेटर क्वालिटी की इमेजेस सर्व की जाएंगी। इसके बाद यहाँ पर लिमिट इमेज साइजेस का ऑप्शन है, यानी कि अगर आपकी website पर डिज़ाइनर साहब ने, डेवलपर साहब ने बहुत ज़्यादा बड़े बड़े साइज में इमेजेस को अपलोड किया है, सीधे आप कैमरा से उठाया और फोर थाउजेंड पिक्सल वाली इमेज को अपलोड कर दिया है, तो उसका साइज अपने आप यहाँ पर कम कर दिया जाएगा, one nine two zero by one zero eight zero, यानी कि फुल एच डी साइज की इमेजेस ही यहाँ पर आएंगी। इसके बाद हम आते हैं कुछ और ऑप्शन है। फॉर एग्जांपल ये स्ट्रिप मेटा डेटा जो ऑप्शन एक्सिफ के फॉर्मेट में मिल रहा था, अभी पहले हमने जो प्लगइन देखा है वही सेम ऑप्शन यहाँ पर आपको स्ट्रिप मेटा डेटा नाम से मिल रहा है। आपकी इमेज का जो भी मेटा डेटा है, यानी कि कब ली गई थी, किस कैमरे से ली गई थी, कौन सा लेंस था, आ, कौन सा राहु केतु वगैरह सबकी क्या चाल थी, ये सारी चीज़ें जो आपके कैमरे की डिटेल के तौर पर सेव है इमेज में, वो सारे डेटा को हटा दिया जाएगा because it is not useful. इसके बाद एक और ए I am L वाला ज़माना चल रहा है, auto quality powered by M L का ऑप्शन आपको इनेबल करने को मिल रहा है। आप इसे इनेबल रहने दें, कोई इससे नुकसान अभी तक हमने नहीं देखा है। इसके बाद यहाँ पर जो तीसरा ऑप्शन इमेज रिलेटेड आता है वो है लेजी लोड का। As I said, lazy load को मैं बाद में एक्सप्लेन करूंगा, बट आप इसे जहां पर भी जिस भी प्लगइन में मिलता है इसे इनेबल रहने दें, इससे कोई नुकसान नहीं होगा। इसके बाद है एक्सक्लूजन का ऑप्शन। अगर आप चाहते हैं कि कोई खास इमेज है जिसको ऑप्टिमाइज ना करे Optimole, सो इस टाइप की इमेजेस की डिटेल आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। डोंट ऑप्टिमाइज इमेजेस इफ, यहाँ पर इमेज का फाइल नेम आप ऐड कर देंगे और आपकी वही पर्टिकुलर इमेज जो है जिसका जो फाइल नेम आप यहाँ पर दे रहे हैं वो अपने आप ही ऑप्टिमाइज नहीं होगी। और सेम ऑप्शन आपको लेजी लोड के लिए भी मिल रहा है। इसके बाद यहाँ पर क्लाउड लाइब्रेरी वाला ऑप्शन है, ये आप ऐसे ही सेट रहने दें, इसमें कुछ भी चेंज करने की जरूरत नहीं है। और लास्ट ऑप्शन आपको मिल रहा है इमेज स्टोरेज का, यानी कि आपकी website की जो इमेजेस है वो कहाँ पर स्टोर हो, आपकी website पर और Optimole पर या सिर्फ Optimole पर। तो I don't recommend कि आप Optimole पर इतना ज़्यादा भरोसा करें, आप फर्स्ट ऑप्शन को ही टिक रहने दें। और इसके बाद ये जितनी भी सेटिंग्स हैं इमेज रिलेटेड Optimole की वो सारी की सारी सेट हो गई हैं। आपकी website की इमेजेस का जो ऑप्टिमाइजेशन है वो भी हो जाएगा, स्केलिंग भी हो जाएगी, लेजी लोड भी हो जाएगा और वो CDN के जरिए Optimole के सर्वर के जरिए हर जगह पहुंच जाएंगी। सो ये था Optimole को यूज करने का तरीका। इसके बाद हम आते हैं एक और प्लगइन के ऊपर जिसका नाम है Cloudinary. Cloudinary भी बहुत बेहतरीन प्लगइन है जो आपको बहुत सारे फंक्शन देता है। Cloudinary को देखते हैं एक बार। सो हम आ गए हैं Cloudinary के डैशबोर्ड में। Cloudinary को भी सेटअप करने का तरीका बहुत ही आसान है। एक बार हम इसके सेटअप के पूरे प्रोसेस को देख लेते हैं। सो हम Cloudinary प्लगइन को पहले इंस्टॉल कर लेते हैं एंड देन इसको एक्टिवेट करते हैं। और इसको एक्टिवेट करने के बाद आपको इसको अपनी website के साथ में लिंक करना पड़ेगा। लिंक करने का प्रोसेस काफ़ी ऑटोमेटेड सा है, बस थोड़ी सी एक दो जगह पर कॉम्प्लिकेशन होती है। तो मैं यहाँ पर आपको प्रोसेस दिखा देता हूँ। हम Cloudinary नाम के इस बटन पर क्लिक करेंगे, साइड बार में आपको दिखाई देगा।
और यहाँ पर एक छोटा सा साइन अप बटन दिखाई दे रहा है। यूजुअली इस टाइप के प्लगइन्स में आपको किसी न किसी तरीके से इनके डैशबोर्ड में साइन अप करना होता है, एक एपीआई की वेरिफिकेशन के लिए प्रोवाइड करनी पड़ती है। यहाँ पर Cloudinary में ये प्रोसेस थोड़ा सा हल्का सा कॉम्प्लिकेटेड है। यहाँ पर हम साइन अप बटन पर क्लिक करेंगे और आपको एक दूसरे पेज पर लेके जाएंगे। यहाँ पर अपनी ईमेल के साथ में साइन अप कर लेते हैं। I am not a robot, I promise. And then I click on get started now पर, एंड यहाँ पर वेरिफिकेशन करना होगा। मैं एक बार वेरिफिकेशन कर देता हूँ इस ईमेल आईडी का, इसके बाद हम इस प्रोसेस को आगे करते हैं। सो, एक बार ईमेल वेरिफिकेशन करने के बाद आप इस तरह की विंडो पर आ जाएंगे। यहाँ पर मैं जस्ट इनके सर्वे के लिए अपना एक बायोडाटा दे देता हूँ, मार्केटिंग एंड क्रिएटिव। हम आ गए हैं डन विंडो पर और यहाँ पर आपको बेसिकली आप किसी विंडो पर आते हैं Cloudinary में, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा अपने अकाउंट पर। हमने क्लिक किया है इस सेकंड ऑप्शन के ऊपर, प्रोग्रामेबल मीडिया के ऊपर, और प्रोग्रामेबल मीडिया में आपको इस डैशबोर्ड बटन पर आना है और डैशबोर्ड बटन पर आने के बाद आपको यहाँ पर environment variable, API environment variable नाम का ये बटन दिखाई देगा। इस पर क्लिक करना है आपको, कॉपी बटन पर क्लिक करना है सिर्फ, और ये जो पूरा स्ट्रिंग है यहाँ पर ऑटोमेटिकली कॉपी हो गया। कॉपी करने के बाद आप यहाँ पर आएंगे और आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना होगा और जो अभी आपने स्ट्रिंग ये कॉपी किया है यहाँ से, इसको यहाँ पर एज इट इज़ पेस्ट कर देना है। एंड देन इसके बाद ये वेरिफिकेशन करेगा, तो सेकंड का टाइम दीजिए, कनेक्टेड। एंड देन इसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है और ये Cloudinary आपके website के साथ में कनेक्ट भी हो गया है, सेटअप भी हो रहा है। दो मिनट का टाइम दीजिए, प्लगइन पर आप ऑटोमेटिकली आ चुके हैं। नाउ इसके बाद यहाँ पर कुछ और सेटिंग्स हैं, उनको भी एक बार देख लेते हैं। सो, यहाँ पर आपका सेटअप हो चुका है और सेटअप करने के बाद हम आते हैं जनरल सेटिंग ऑप्शन पर। जनरल सेटिंग में आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं। बाय डिफॉल्ट वैसे जैसे ही आप इस प्लगइन में लॉगिन करते हैं और अपना अकाउंट यहाँ पर वेरीफाई करते हैं, सारे option already by default set हैं, आपको कुछ बहुत ज़्यादा चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, बट मैं फिर भी थोड़े बहुत ऑप्शन आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले जनरल सेटिंग आ रही है, यहाँ पर आपको स्टोरेज का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, वही सेम ऑप तरीका है। अभी दिखा रहा था मैं Optimole में, Optimole और वर्डप्रेस पर सेव करने का ऑप्शन मिल रहा था या फिर सिर्फ Optimole पर। तो सेम ऑप्शन यहाँ पर अलग नाम से दिखाई दे रहा है, Cloudinary and WordPress, Cloudinary and WordPress low resolution, Cloudinary only. आपको Cloudinary एंड वर्डप्रेस पर ही टिक रहने देना है, इसको चेंज नहीं करना है। इसके बाद यहाँ पर इमेज सेटिंग वाले ऑप्शन है, एक बार इमेज सेटिंग वाले ऑप्शन पर आ जाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है इमेज डिलीवरी, इसको ऑन रखना है। इसका मतलब है कि Cloudinary ही आपकी इमेजेस को डिलीवर करेगा, website पर दिखाएगा। तो आपको इस ऑप्शन को ऑन रखना है। इसके बाद है optimise images on my site, यानी कि आपकी website पर जितनी भी इमेजेस हैं उनको ऑप्टिमाइज करेगा Cloudinary अपने आप। यहाँ पर इमेज फॉर्मेट में ऑटो सेट है, इसको ऑटो रहने दीजिए। PNG, WebP, GIF, इस ऑप्शन को आपको ऑटो पर ही सेट रहने देना है ताकि Cloudinary अपने हिसाब से डिसाइड कर सके कि यूजर की डिवाइस, यूजर के नेटवर्क और यूजर के ब्राउजर के बेस पर किस टाइप की इमेज दिखानी है, किस फॉर्मेट की इमेज दिखानी है। तो यहाँ पर ये ऑटो पर सेट हो गया। इसके बाद इमेज क्वालिटी का ऑप्शन है, इसको भी ऑटो पर रहने दीजिए, आपको कुछ भी सेलेक्ट नहीं करा है। Cloudinary काफी स्मार्ट है इस मामले में। और इसके बाद यहाँ पर और कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है, आप सेव चेंजेस पर क्लिक कर देते हैं। ये सारे ऑप्शन जो फॉर्मेट से रिलेटेड ऑप्शन है, जो साइज से रिलेटेड ऑप्शन है, वो Cloudinary अपने आप आपके लिए डिसीजन सारे कर सकता है। इसके बाद यहाँ पर वीडियो सेटिंग्स रिलेटेड ऑप्शन है, जिस पर अभी हम फोकस नहीं करेंगे बिकॉज अभी हम फोकस कर रहे हैं सिर्फ Image SEO के ऊपर। वीडियो SEO वाले महीने में वीडियो SEO के ऊपर फोकस करेंगे। सो यहाँ पर मैं अगले ऑप्शन पर आ चुका हूँ, रिस्पॉन्सिव इमेजेस। रिस्पॉन्सिव इमेजेस वाले सेक्शन में आने के बाद आप इनेबल रिस्पॉन्सिव इमेजेस इसको ऐसे ही टिक रहने देंगे। जितने भी डिफॉल्ट ऑप्शन यहाँ पर इनेबल्ड हैं इनको ऐसे ही इनेबल रहने देना है, कुछ भी चेंज करने की जरूरत नहीं है। सेव चेंजेस बटन पर क्लिक कर देना है। नाउ लेजी लोडिंग ऑप्शन बच रहा है। लेजी लोडिंग को जैसा कि मैंने कहा मैं अगले वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा बिकॉज लेजी लोडिंग अदरवाइज बड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है। सो lazy loading, ATF, ATF image exclusion क्या होता है ये हम अगले वीडियो में बात करेंगे, एक दो दिन के अंदर आ जाएगा। सो अभी तक आपने Cloudinary को देख लिया है, Optimole को देख लिया है, W3 Total Cache को देख लिया है, WP Rocket को देख लिया है, Flying Press को देख लिया। आपने जितने भी फ्री प्लगइन या पेड प्लगइन हो सकते थे आपकी website के इमेजेस को बेहतरीन तरीके से सर्व करने के लिए, फ्री में सर्व करने के लिए, कुछ पेड ऑप्शन भी हैं, उन सबको आप यूज़ कर सकते हैं और अपनी website के इमेजेस को बेटर तरीके से सर्व कर सकते हैं। अगले वीडियो में हम लेजी लोडिंग के ऊपर आएंगे ताकि इन सारे ऑप्टिमाइजेशन के अलावा भी कैसे अपनी website के इमेजेस को और ज़्यादा बेटर तरीके से ऑप्टिमाइज किया सके। सो ये था Image Caching, Image CDN और इमेज ऑप्टिमाइजेशन प्लगइन के बीच का डिफरेंस। इन तीनों को कैसे यूज करना है, किस मेथड को आप यूज करेंगे, चाहे जो मेथड यूज करें, लेकिन एटलीस्ट आज के बाद से आपकी website पर जो इमेजेस हैं वो ज़्यादा बेटर क्वालिटी में होंगी, ज़्यादा फास्ट लोड होंगी, ज़्यादा फास्ट यूजर के पास डिलीवर होंगी और अच्छी भी दिखाई देंगी। इमेजेस का अच्छा होना ज़्यादा ज़रूरी है। अगर बहुत ज़्यादा आपने सेविंग कर ली और इसके बाद आपकी इमेज अच्छी नहीं दिखाई दे रही है, क्वालिटी उसकी डाउन हो गई, ब्लर हो गई, तो फिर इमेज यूज करने का कोई फायदा भी नहीं है। सफाई के मार्क्स लेने के चक्कर में अपनी कॉपी को खाली नहीं छोड़ते हैं। सो इमेजेस को ऑप्टिमाइज करना है, लेकिन उन्हें अच्छा दिखना भी बहुत जरूरी है। अगले वीडियो में मिलते हैं इमेज ऑप्टिमाइजेशन के कुछ और टॉपिक के साथ में। Image SEO को लगातार स्ट्रॉन्ग करते जाना है, इसी जनवरी के महीने में इमेज ऑप्टिमाइजेशन को खत्म करना है। ओके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्रैक्टिस करते हैं। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net and I will see you next time. Take care.